Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams, TGT, PGT, KVS, NVS में, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, ये सीरीज नंबर 51 है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं और डेली बेसिस पे MCQ प्रीवियस ईयर के टेस्ट लगाना ना भूलिए। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के सीरीज की तरफ, आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी लचीलेपन की प्रशिक्षण विधि है जो कि मांसपेशियों के रिसेप्टर आर्गन में तथा गतिविधियों की रेंज को बढ़ाने में सहायता करती है? तो ये है दोस्तों लचकता को बढ़ाने का सबसे सर्वोत्तम विधि पीएनएफ मेथड, जिसे option number C pre proprioceptive neuromuscular facilitation बोला जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। यह लचीलेपन विकसित करने का सबसे सर्वोत्तम विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्किट ट्रेनिंग विधि किसके द्वारा तैयार की गई थी? तो एडमसन मॉर्गन द्वारा तैयार की गई थी। Option number D correct answer हो जाएगा। यह सर्किट ट्रेनिंग स्ट्रेंथ एंड्योरेंस को डेवलप करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति प्रशिक्षण का वह प्रकार जिसमें जोड़ के कोण तथा मांसपेशी की लंबाई संकुचन के दौरान नहीं बदलते हैं को कहा जाता है। जैसा कि दोस्तों आप सबके मन में सही आंसर आ गया होगा, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी आइसोमेट्रिक, जिसमें मांसपेशी की आकार, आकृति, लंबाई नहीं बदलता है और सेम लंबाई। आइसोमेट्रिक का शाब्दिक अर्थ ही होता है आइसो मतलब सेम, मेट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई, कोई चेंज नहीं होता है, तनाव बना रहता है, ये होता है आपका आइसोमेट्रिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा और खेल कूद के क्षेत्र में फिटनेस ग्राम परीक्षण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन नंबर ए है, यह परीक्षण 1982 में कूपर इंस्टीट्यूट टेक्सास यूएसए द्वारा तैयार किया गया था।
बी है, यह शारीरिक शिक्षा विषय के शिक्षकों के लिए बच्चों के फिटनेस स्तर पर एक रिपोर्ट तैयार करने का एक आसान रास्ता है। सी है, इसमें हृदय वाहिका फिटनेस, मांसपेशी क्षमता, शरीर की बनावट और लचीलेपन का परीक्षण किया जाता है। जैसा कि दोस्तों ये सभी ऑप्शन सही हैं, आप ये सभी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरीके अनुसार किया गया भार प्रशिक्षण अत्यधिक विकास करता है। किसमें? भार प्रशिक्षण बात कर रहा है दोस्तों, भार प्रशिक्षण अधिकतर मांसपेशीय शक्ति को वृद्धि करता है, तो यह ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, मांसपेशीय शक्ति। ठीक है, सभी खेलों व शारीरिक गतिविधियों में तरीके अनुसार वजन उठाने का प्रशिक्षण या भार प्रशिक्षण वेट ट्रेनिंग केंद्रीय भूमिका निभाता है मांसपेशीय शक्ति में। यह परीक्षण खिलाड़ियों को साधारण रूप से अनुकूलित करने तथा विशेष रूप से उनकी मांसल ताकत, उसमें धैर्य निर्माण में सहायक होता है। वजन उठाने के लिए विभिन्न प्रकार के उपकरण इस्तेमाल होते हैं, जैसे डम्बल्स, बारबेल, पुली मशीन आदि, जिनमें डम्बल्स सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है। ठीक ढंग से इस्तेमाल करने पर डम्बल्स द्वारा शरीर की बहुत सी मांसपेशियों को ताकतवर बनाया जा सकता है। नेक्स्ट है, प्रशिक्षण विशेषज्ञ के अनुसार काफी हद तक ताकत प्राप्त होती है। किससे दोस्तों? गति प्रशिक्षण से, कि दंड बैठक से, कि आइसोमेट्रिक व्यायाम से, कि वजन प्रशिक्षण से? तो दोस्तों सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ शक्ति प्राप्त होती है, ताकत प्राप्त होती है वजन प्रशिक्षण से। Option number D correct answer. Next question है, अधिक ऊंचाई पर ट्रेनिंग लोड के अनुकूलन को किसके रूप में जाना जाता है? यह क्वेश्चन यूपी टीजीटी 2021 में पूछा हुआ था दोस्तों इस बार। तो अधिक ऊंचाई पर ट्रेनिंग लोड के अनुकूलन को कहा जाता है acclimatisation. Option number A correct answer हो जाएगा। दोस्तों अधिक ऊंचाई पर ट्रेनिंग लोड के अनुकूलन को एक्लिमेटाइजेशन के रूप में जाना जाता है। अर्थात एक्लिमेटाइजेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति बदलते वातावरण या पर्यावरणीय परिस्थितियों के प्रति अपने प्रदर्शन को बनाए रखने में अनुकूलन प्राप्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटर घटक। मोटर घटक के अंतर्गत क्या आता है दोस्तों? Strength, flexibility, speed, endurance and coordination. तो मोटर घटक स्ट्रेंथ के लिए निम्नलिखित में से कौन सी प्रशिक्षण विधि अपेक्षित होगी? यहाँ पे स्ट्रेंथ के लिए पूछा है। यहाँ पे ऑप्शन है plyometrics, post isometric input, fartlek, control and regulation. दोस्तों फार्टलेक तो सहनशीलता विकसित करती है इंड्योरेंस को। यहाँ पे स्ट्रेंथ के लिए प्रशिक्षण विधि है आपके प्लायोमेट्रिक, जो विस्फोटक शक्ति को विकसित करती है, डेवलप करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा का क्षेत्र है आत्मरक्षा खेल, जिम्नास्टिक, योग। जैसा कि सबको पता है यह सभी शारीरिक शिक्षा का क्षेत्र है, उपयुक्त सभी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा की जरूरत है किसके लिए? शारीरिक विकास के लिए, मानसिक विकास के लिए, संवेगात्मक विकास के लिए, उपयुक्त सभी के लिए। तो इन सभी के लिए जरूरत है। Option number D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा की भ्रांतियां हैं कि लोग क्या भ्रम पाल के रखे हैं कि शारीरिक शिक्षा को वही चीज वो लोग समझते हैं। शारीरिक सौष्ठव, शारीरिक प्रशिक्षण, अनुशासनहीनता पैदा करना, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पे उपयुक्त सभी सही हो जाएगा, क्योंकि कई लोग इसे शारीरिक सौष्ठव समझते हैं, तो कई लोग इसे सिर्फ शारीरिक प्रशिक्षण समझते हैं, तो कई लोग इसे अनुशासनहीनता पैदा करने वाले समझते हैं, जबकि वास्तव में क्या है कि यह मनुष्य के सर्वांगीण विकास हेतु दी जाने वाली शिक्षा है शारीरिक शिक्षा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विशेष खेल के लिए एक नए कौशल के शिक्षण के समय शिक्षक को निम्नलिखित में से कौन सा पहला करना चाहिए? दोस्तों यदि आप शिक्षक हैं या आप किसी एक विशेष नया कौशल को सिखा रहे हैं तो सबसे पहले उस बालक को आप क्या करेंगे? तो सबसे पहले यही तो बताएंगे कि उस जिस नए स्किल को सिखा रहे हैं उसका परिचय सबसे पहले देंगे कि वो क्या चीज है। तो यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा, कौशल का परिचय कराना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि किसी कार्य को करने की तैयारी की प्रक्रिया कहलाती है। तो दोस्तों जैसा कि Physical Education में किसी भी क्रिया को करने से पहले वार्मिंग अप किया जाता है। क्यों किया जाता है? आपके शरीर के लचीलापन बढ़ाने के लिए, शरीर को तैयार करने के लिए, उस खेल को खेलने के लिए, उस क्रिया को करने के लिए। तो यहाँ पे option number B warming up हो जाएगा। तो दोस्तों किसी भी कार्य को करने की तैयारी की प्रक्रिया वार्मिंग अप कहलाती है। वार्मिंग अप प्रक्रिया में शरीर को प्रारंभ से हल्के फुल्के व्यायामों से गरमाने से संबंध से मांसपेशियों का संकुचन दूर हो जाता है और उनमें फैलाव आ जाता है, लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी हो जाती है। यह मांसपेशियों को कठिन से कठिन कार्य को करने के लिए तैयार कर देता है। वार्मिंग अप से मनुष्य शारीरिक और मानसिक दोनों रूप से, दोनों प्रकार से अनुकूलन प्राप्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी व्यायाम से पहले वार्मिंग अप क्यों जरूरी है? क्यों जरूरी है दोस्तों? लचीलापन बढ़ाने के लिए, कि हृदय गति बढ़ाने के लिए, कि लैक्टिक अम्ल का स्तर बढ़ाने घटाने के लिए, कि एड्रिनल का स्तर घटाने हेतु। तो दोस्तों जैसा कि आपको कई बार बता चुकी हूँ कि वार्मिंग अप हमारे शरीर को तैयार करता है उस क्रिया को करने के लिए, हमारे मांसपेशियों को लचीला बनाता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, लचीलापन बढ़ाने के लिए।
और किस किस के लिए कार्य होता है दोस्तों? यह लचीलापन तो बढ़ाता है, उसके साथ साथ यह शरीर में के तापमान को बढ़ाता है, मांसपेशियों के चिपचिपाहट को कम करता है, तंत्रिका आवेगों की गति को बढ़ाता है, उपापचय दर में भी वृद्धि करता है और चिंता और तनाव को भी कम करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकतम नियंत्रणीय गति है क्या है? किसी उद्दीपन तथा शरीर के प्रथम संचालन के बीच। बी है शरीर का नियंत्रण खोए बिना प्रस्थान के दौरान अधिकतम गति। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अधिकतम नियंत्रणीय गति क्या है? शरीर का नियंत्रण खोए बिना प्रस्थान के दौरान अधिकतम गति करना। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा का स्वर्ण युग कहते हैं किसको कहते हैं दोस्तों? उत्तर एथेंस काल को शारीरिक शिक्षा का स्वर्ण युग कहा जाता है, क्योंकि इस काल में खेलों पर अत्यधिक ध्यान दिया गया है। इस काल में मेडिकल जिम्नास्टिक तथा सुधारात्मक व्यायामों पर के माध्यम से शरीर को स्वस्थ रखने पर बल ज्यादा दिया गया है। नेक्स्ट है कि भारतीय शिक्षा आयोग की शुरुआत हुई, कब हुई? तो यह उन्नीस सौ अठारह सौ बयासी, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों भारतीय शिक्षा आयोग की शुरुआत ब्रिटिश शासन काल में लॉर्ड रिपन द्वारा अठारह सौ बयासी ईस्वी में की गई थी। भारत की शिक्षा व्यवस्था के संदर्भ में विचार करने के लिए सरकार ने अठारह सौ बयासी में सर विलियम हंटर की अध्यक्षता में एक कमीशन शुरू नियुक्त किया। इसे हंटर कमीशन के नाम से भी जाना जाता है, भारतीय शिक्षा आयोग अठारह सौ बयासी को। ठीक है, नेक्स्ट है इंदिरा गांधी शारीरिक शिक्षा व खेल विज्ञान संस्थान स्थित है। तो यह नई दिल्ली में स्थित है और यह दिल्ली प्रशासन द्वारा इसकी स्थापना 3 अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी को की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किंडरगार्टन पद्धति का विकास किसने किया दोस्तों? फ्रॉबेल ने किया। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फ्रॉबेल ने किंडरगार्टन पद्धति का विकास किया। इन्हें किंडरगार्टन के जनक के रूप में भी जाना जाता है। फ्रॉबेल ने प्रथम किंडरगार्टन की स्थापना जर्मनी में अठारह सौ सैंतीस में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा प्रत्येक नागरिक का मौलिक अधिकार है, इसे किसमें शामिल किया गया है? शारीरिक शिक्षा प्रत्येक नागरिक का मौलिक अधिकार है, इसे किसमें शामिल किया गया है? तो दोस्तों इसको यूनेस्को के चार्टर में शामिल किया गया है। किसमें? यूनेस्को के चार्टर में शामिल किया गया है, क्योंकि यूनेस्को के शारीरिक शिक्षा, शारीरिक गतिविधियों और खेलों के अंतरराष्ट्रीय चार्टर के अनुसार शारीरिक शिक्षा, शारीरिक गतिविधि तथा खेल का अभ्यास प्रत्येक नागरिक का एक मौलिक अधिकार है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में पाठ्य योजना का सिद्धांत नहीं है। उम्र एवं लिंग भेद, अध्यापक का अनुभव, गर्म करना, उन्नति करना। जैसे कि दोस्तों आपको ही पाठ्य योजना बनाते हैं तो सबसे पहले उसका उम्र एवं लिंग तो ज़रूर ध्यान देते हैं, उसके बाद उसको गरमाना भी उसमें आता है, पाठ्य योजना में उन्नति भी आता है, अध्यापक का अनुभव यहाँ पे नहीं आता है। Option number B correct answer हो जाएगा, क्योंकि पाठ्य योजना आप छात्र केंद्रित बना रहे हैं, ठीक है। यहाँ अध्यापक का अनुभव नहीं है। पाठ्य योजना में शिक्षक अपनी कक्षा में बेहतर शिक्षण के लिए बहुत सारे तरीके अपना सकते हैं, लेकिन सबसे आवश्यक यह है कि कक्षा में जो विषय वस्तु पढ़ाई जानी है उसके लिए एक योजना बनाई जाए। इस योजना को पाठ्य योजना कहा जाता है। नेक्स्ट है, पाठ्य योजना की भाषा होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए दोस्तों? तो इसकी भाषा बहुत विधि पूर्वक और विषय वस्तु से संबंधित होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्य योजना के उद्देश्य होने चाहिए। कैसे होने चाहिए दोस्तों? तो यह विषय वस्तु पर ध्यान, option number A correct answer हो जाएगा। कभी भी पाठ्य योजना विषय वस्तु केंद्रित ही होना चाहिए। इससे उपलब्ध अध्ययन सामग्री का नियत समय में सुचारू रूप से प्रयोग एवं क्रियान्वयन होता है। नेक्स्ट है, पाठ्य योजना के भाग हैं एकत्रीकरण, प्रस्ताविक व्यायाम, कौशलाभ्यास, उपयुक्त सभी। जैसा कि दोस्तों आप सही सभी सही आंसर टिक कर दिए होंगे, इसमें उपयुक्त सभी पाठ्य योजना के भाग के अंतर्गत आता है। दोस्तों पाठ्य योजना ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त सभी। पाठ्य योजना में एकत्रीकरण सबसे पहले हम असेंबली सभा करते हैं, सबको एकत्रित करते हैं, उसके बाद प्रस्तावित व्यायाम यानी वार्मिंग अप करते हैं, उसके बाद कौशल अभ्यास करते हैं, स्किल प्रैक्टिस, उसके बाद मनोरंजन मनोरंजनात्मक रिक्रिएशनल गेम्स करते हैं, उसके बाद डिसमिस कर देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डिसमिसल भाग है, किसका भाग है दोस्तों? यह पाठ्य योजना का भाग है। Option number D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसको समाहित करते हुए शारीरिक शिक्षा एक प्रतिभागी पाठ्यक्रम कार्य के रूप में अपने आप को पढ़ाई वाला वातावरण बनाने में दृढ़ता दिखाती है? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, गति, खेल, स्वास्थ्य एवं दक्षता, ठीक है। गति, खेल, स्वास्थ्य एवं दक्षता को समाहित करते हुए शारीरिक शिक्षा एक प्रतिभागी पाठ्यक्रम कार्य के रूप में अपने आप को पढ़ाई वाला वातावरण बनाने में दृढ़ता दिखाती है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस वीडियो बनाती रहूं। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।